प्रधान मंत्री नरेंद मोधी आज बतादे की आपदा जोखिन नियून्द करम बतादे की नियून्दी करन रास्ट्य मंच के ती सिरसत्र का उधखाटन करेंगे जिसमें प्रधान मंत्री द्वारा घोषित नियून्द करन रास्ट्य मंच करन रास्ट्य मंच करेंगे प्रधान मंत्री की इस कारिक्रम के दौरान सुभार शंदर बोस के आपदा प्रवंदर पुरुसकार विजेता को सम्मानित करेंगे। पर घटना स्थल पर बचाव अभियान लगातार चारी है। पिल्हाल हवग पुलिस मौके पर एक बचाव अभियान चला रही है और आरोपियों के तलाश में लगातार चूटी हुई है। पुलिस के मताबिक हमले में मकसद क्या है ये अब सामने आएगा लेकिन फिल्हाल ये साफ नहीं हो पाया है। वहीं अपने च्वार दिवस ये कल दौरे पर वतादी की गोरकपूर आये मुख्यमंत्री योगी आदितनात का कल अंतिम दिन था गोरकनात मंदिर पहुँचे थे वे। और इस दौरान उन्होंने नवनिर्मित, काली, माता, भगवान, गनेश और साथी, श्रीकाल, भैरव की मूर्ति का प्राणपत्रिष्ठा कारिक्रम में शामिल हुए। इस दौरान बतादे की भंडारे का भी आयुजन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने प्रसाथ ग्रहन किया है। हम अपने प्रधान मंत्री नरिंद मोदी के ऐसे फैन के बारे में आपको बताएंगे और उनकी दिवानगी के बारे में आज आपको बताएंगे जो हजारों किलुमेटर की दूरी पर साइकल से तैक करता हुआ ये यात्रा दिल्ली के लिए ज़ा रहा है। और साथी पतादे की फिरोजाबाद के सिरसाग गंज पहुँचे हैं ये वैक्ति और इरहोने पियम मोदी के इस फैन ने जारखन के जमशेदपूर से दिल्ली तक का ये सफरते किया है। पतादे की साइकल पर एक नेम प्लेट है जिस पर ये इंग्लिश में लिखा हुआ है कि जमशेदपूर टू दिल्ली और एक तरफ तिरंगा जंडा है तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी का जंडा भी है। बिल्कुल साधहरन से दिखने वाले ये युवक का नाम फूलचंद्र है और साथ ही जो हजारों किलोमेटर साइकल से यात्रा कर दिल्ली जा रहे हैं। जहां दलितों और वंचुतों के हक को लेकर संसत से सडक तक प्रदर्शन चल रहा है वहीं विद्धान सभा में वीजेपी स्नरकार पर दलित विरोधी होने का आरोप भी लगा रही है। यूपिकायाटा से एक खबर सामने आई है, जहांपर बतादे की मुखिया के बतादे की सजवातिये लोग होली के पर दलीतों पर अत्याचवार पर पह रहे हैं, घटना होली के तैवbag पर ये घटित हुई है, जहांपर यादफ समुदाय के युवाओं द्वारा, दली पिड़ चाल करने के बाद उसके घर में घुसकर जमकर तांडब मचाया गया और पीट-पीट कर लहू-लहान कर दिया गया मामला कोतवाली अली गंजु के नगला भज में घटित हुई है जोहाँ पर नगला गजपती के यादप समुदाई के लड़कों ने गाउं में घुसकर ये संसनी खेज बारदात को अंजाम दिया मामले में आधा दर्जन से अधिक लोगों ने विरूत विभिन धाराओं में मुकर्मा दर्ज कराया गया है फिलहाल पुलिस आरोपियों की धर्पकड में जुटी हुई है अब खबर आपको बिजनौर से बता दे जहां पर होमगार्ड की नहर किनारे पेड से लड़का हुआ एक शब बरामत किया गया है जिसके बाद से परिवार में कहराम समचावा नजर आया परिजनों का रोर होकर बुरा हाल है वही मृतक टीकम सिंग नांगल थाने के बता द सूचना पर पहुँचे पुलिस ने शब को कब से में लेकर पोस्मार्टम के लिए भेज दिया है और मामली की तफ्तीश ने जुट गई है वहीं फिरोताबाद में वर्षो पुरानी चल रही बता देए कि परंपरा के तहट गराम चुलहावणी में पैना मार होली का आयोजन किया गया जिसमें पूर्व गराम प्रधान शुंकर सिंग सौलंकी द्वारा यह आयोजन कराया गया है जिसमें पैना मार होली में भाग लेने वाली महिला और पुर्षो को सम्मान पर उन महिला पुर्षो को सम्मान किया गया जिस महिलाओं ने सबसे ज्यादा पुर्षो पर पैना मार है और सबसे ज्यादा महिलाओं से पुरुष पिटे हैं आपने बता देए कि मतुरा वर्धावन की लठमार होली तो सुनी हो मगर ये फिरोजाबाद में एक गाउं के चुलहावली इस पर भी बतादेई की पैनामार होली खेली जाती है और यहाँ पर टूंडला के ग्राम चुलहावली में पैनामार होली वर्श पुरानी परंपरा है जिसे आज भी पूर्व ग्राम पधान श्रंकर सिंग सोलंग की द् निभाई जा रही है पिलिभीत के न्यूडिया थानच फेतर के हर किश्वनपूर बतादेई की गाउं में पिता पुत्र को चापू से गोंद कर घायल करने की घटना सामने आई है बतादेई के गाउं के 45 वर्श ये रामूर्तिलाल और उनका बेटा विकास गुरुवार को घर के बाहर बैठे हुए थे तभी गाउं में रहने वाला धीरच अपने कुछ साथियों के साथ घर के बाहर गाली से बतादेई की गाली गरोज करते हुए गुजर रहा था जब बतादेई की रामूर्तिलाल ने गाली सुनी तो उन्होंने बतादेई की आरोपियों से इस दौरान मारपीर शुरू की गई और साथी शोर सुनकर आसपरोस के लोग भी वहाँ पर पहुँच गए। अच्छासर अब लगातार उस आरोपी की चलाश में जुटा हुआ है। शेट पर गये थे शेट बजाने बुझी उन्सी चवराय पर उनने अपने दरवाजिये पर गहल लिया इनके लिए घहने बाद में रामुतिलाल के चाकू मार दिया और विकास की लड़के भी चाकू मार दिये। विकास तो इस तम पिलीवीत हसीटन में वो उनको बरेली रेफर कर दिया गया है। बलरामपूर में राश्च्वेहरेद प्रधिकरण के नियमों की धज्या उड़ाई जा रही है। के तहट तमाम तरिके की दिक्कते हो रही है। हिंदू योधा पड़िवार के पद अधिकारियों ने बता दे की हिंदू योधा पड़िवार के संस्थापक चौधरी विश्व सिंग कबोज के नेफ्युत में जोपड़ियों में रहे। हिंदू योधा पड़िवार के संस्थापक चौधरी विश्व सिंग कमबोज ने बताया है कि उन्होंने अपने संगठन के पद अधिकारियों के साथ जोपड़ियों में रहे रहे गरी पड़िवार के लोगों और बच्चों के संग होली पर उन्हें होली की बधाई देते हिंथाई वित त्रित करते की बात कही है और साथ हुनोंने बताया है कि उनका संगठन ये कार्य हर वर्ष करता आרה है होली के पावणपर पर ये हमेशा करते हुए ये काम नजर आते हैं और ताकि कोई गरीब होली के पर्व की खुश्यों से वजजित नारह जाए अर्दोई में घर के बाहर खेल रही छफेस साल की बालिका के साथ दोशकर्म और हत्या करने का मामले में जो आरोपी है उसको पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और उसी समय के सिपाही की राइफल छीन कर वहां से भाग निकला आरोपी और जोरान हर दोई जिले के पच्च देवरा थाना इलाके में एक गाउं में 6 साल की मासूम बालिका के साथ दुशकर्म और साथी हत्या की वार्दात किस आरोपी ने अंजाम दिया था होली के तहवार के मौके पर लोग गाउं में एक दूसरे को लेकर एक दूसरे से मिलकर बधाई देते हुए नसरा रहेते उसी समय शाम के वक्त इस आरोपी ने बालिका अपने घर में घर के बाहर खेल रही थी बच्चों के साथ और इस दौरान बता देए कि इस आरोपी न है उसके बाद से आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया था लेकिन आरोपी फरार हो गया था जिसके बाद से मुझभेड में आरोपी को पुलिस ने बता दे कि गोली मारी है और इस दौरान आरोपी घायल हो गया है उसे अस्पताल में भरती कराए गया है पजदेवरा का कृषिना पाठक है, इसके द्वारा करलात जबन दखना कारित की लिए, उसे समंधित तर्जवगी एविडेंस थे, उस अब रात में और सुबे बरामत किये गए, और इसको लबख साड़े वारा वजे पजदेवरा से गिरफतार किया गया था, पुलिस द्व और कॉंस्टिबल की रहे खाल लेकर के भाग लिया था अच्छी जो थी, वो बाहर अपने दोस्तों के साथ खेल रहे थी, उसको अपना निशाना बनाया और इस दोरान दुशकर्म की बारदात को अंजाम दिया, उसके बाद हत्या कर उसको अपने घर के बाहर ही फेक कर वहां से फरार हो गया था, लगातार प्रशासन जो है, आर अपने दोस्तों के बाहर अपने दोस्तों के बाहर ही थी, उसको अस्पताल में भरती कराया गया था, अभी आरोपी की जो हालत है, वो सामाने बढ़ी हुई है योगी सरकार द्वारा चुलाए जा रहें नशे के विरुदाविहान के तहट बता दे की रक्षा थाना च्फित्र में अमरपूर गाउं में हो रही, अफीम की खेती की सूचना पर चापे मारी करते हुए, 92,733 से अधिक संख्या में पोस्तों के पौधे वरामत किये गए ह इसकी केमत अंतरास्टी बाजार में करोडों रुपे की बताई जा रही है, पुलिस टीम ने मौके पर दो अभ्यूक्त को भी गिरफतार किया है, जवानकारी के मुताबिर SSB, राजियोश एसके निदेश पर रक्षा पुलिस ने ग्राम अमरपूर के चापे मारी करते वही एक आरोपी मौके से फरार हो गया जिसका नाम राम किशोर प्रजापती बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि पकड़े गए आरोपी अफिम की खेती कर इसे बड़े दामों में बेचा करते थे और वहीं पकड़े गए माल की कीमत अंतरास्टी बाजार में करोडों कि बताया जा रही है, इन दोनों के विरुद्ध उचित धाराओं में अव्योग पंजिकरित करके इनको जेल भेजा जा रहा है, तथा इनके साथ जो सहयोगी थे तीन अव्योग उनको भी इस इन अव्योगों में वांचित किया गया है विजनौर के गाउं और अंगाबाद में एक बतादे की चार पहिया वहन अनियंतरित होकर घर में घुज गया जिसमें पिता गंभी रूप से घायल हो गए दो मासूम की मौत हो गई थी, आज उप्चार के दोरान पिता की भी मौत हो गई है पतादे की इस मामले को लेकर गुसाए गाउं वालों ने सड़क पर जम कर जाम लगाया है और पतादे की एक्सिडेंट करने वालों के खिलाफ कड़ी कारवाई की मांग करते वे नसर आये में तक परिवार को मौाबदा दिलाने की भी मांग करते वे नसर आये है वे आपको पतादे की जनपत बिजनौर के नगीना देहार राइपूर्थाना छ्वेतर के गडाम और अंगाबाद उफ पतादे की लाल वाला में लगभग 15-20 दिन पहले ही घर में चार पहिया गाड गुसने से एक ही परिवार के दो मासुम बच्चों की जान चली गई थी और बच्चों की पिता गंभी रूप से घाल बताय जा रहे थी आज उन बच्चों की पिता मनी राम सिंग की भी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई है शब घर पर पहुचने पर गुसाय प अक्रोष दिख रहा है इस बड़े हास्ते में पूरे लाल बतादी की वाला गाउं और उसके परिवार वालों में मातम चाया हुआ है चले फिलाल इस गुलेटिम में इतना ही न्यूजवल इंडिया पर खबरों का सिलसला लगातार जारी है नमस्कार